अलो फ्रेंड्स वेल्कम तू टेसी टेस्ट आज मैं बना के दिखा रही हूं गट्टे की सब्जी जो की राजस्तान की ट्रडेशनल डिश है तो आप लोग बना कर ट्राइब कीजिएगा गर में जब सब्जियां खतम हो जाएं फ्रिज में सब्जियां खतम हो जाएं तो इसमें ने लिया है बावल और उसमें डाला एक कटोरी बेशन एक स्पून लाल मिर्च पाउडर एक स्पून हल्दी पाउडर एक स्पून जीरा पाउडर आधा स्पून नमक एक स्पून जीरा और साथ में अज्वाइन एक स्मून मसल कर सबकों अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे आप बेसन की क्वांटिटी बड़ा और घटा भी सकते हैं जितने आपके घर में फैमिली मेंबर हो उस इसाब से आप इसे बना सकते हैं अच्छी तरह से सारे मसालों को मिक्स करका मैं इसमें सर्सों का तेल डाल रही हूँ मैंने इसमें चार चम्मत सर्सों का तेल डाला है जो की एक कर्ची के बरावर होता है अच्छी तरह से तेल को हम सारे मसालों और बेसन के साथ मिक्स कर लेंगे देखिए इस तरह से जो है मुठी बनने चाहिए तो ये और उसी में हम पानी यूज़ कर रहे हैं पानी जो हम यूज़ करेंगे थोड़ा warm water यानि कि थोड़ा गरम पानी हमको यूज़ करना है और पानी की मात्रा भी तेल की मात्रा जितनी ही होगी तो इस बात का ध्यान रखिए कि इसके अंदर पानी और मौन दोनों की मात्रा सेम होगी तो आपके गटे बहुत ही अच्छे बनेंगे क्योंकि कई लोगों की शिकायत रहती है कि जब हम गटे बनाते हैं तो अंदर से वो कच्चे रह जाते हैं कच्चे रह जाते हैं उसका कारण होता है वो अच्चे से नहीं उबलते या उसमें मौन और पानी की मात्रा अच्छी नहीं होती क्योंकि कुछ लोगे गटे फैल जाते हैं तो आब इसमें के हम चोटी-चोटी लोगिया बना कर तयार करेंगे इस तरह से और मैं उनको लंबाई की शेप में उनको आकार दूँगी आप चाहे तो इनको चोटी-चोटी टिक्कियों की शेप में भी बना सकते हैं तो इस तरह से मैं सारे गटों को लंबाई शेप में आकार देती हुरी बना रहे हूं गटे की सबजी राजस्तान की ट्रेडिशनल सबजी है तो आप लोग इसको जरूर ट्राय कीजिएगा यह खाने में बहुत ही स्वाधिश लगती है और यह सबजी आप बना कर जरूर ड्राय करिए और अगर आपको पसंद आए तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट भी कर सकते हैं मुझे कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगता है तो अगर आपको कुछ रेसिपी इसके बारे में पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर ही पूछिए तो यह हमारे गटे बनकर के तयार हो गए हैं अब इन्हें हम पानी में उबाल लेते हैं ध्यान रखिए पानी एक दम तेज गरम होना चाहिए और मैंने दो कप पानी का यूज किया है तेज गरम उबलते हुए पानी में गटो को ढलिए ठंडे पानी का यूज ना करें पानी जब उबल जाए तभी गटो को ढलें पास मिनट बाद मैं खोल की देख रह हूँ हमारे गटे बनकर के तयार चलिए एक गट्टा में आपको दिखाती हूँ, इस तरह से गट्टों के उपर बुल-बुले से आने चाहिए, इसका मतलब गट्टे बन करके तयार है, तो हम सेम बाउल में हम गट्टों को पलट देंगे, जिसमें हमने इसका आटा गुन कर तयार किया था, तो अब हम दूसरी तरफ इसके लिए बेस जो है, इसको हम चोटे-चोटे पीसोज में काट लेते हैं, और ये हमारे गट्टे कटके तयार हैं, तो चलिए दही तयार कर लेते हैं, सेम कटोरे में मैंने दही लिया है, सेम नाप से, और उसमें मैं एक बड़ा चमच लाल मिर्च पाउडर, एक चमच हल्दी पाउडर, एक चमच धनिया पाउडर, आधा चमच नमक, डाल करके अच्छे से मिक्स करना है, क्यूंकि हमने नमक का यूस पहले भी किया है, तो नमक की क्वांटिटी हमने थोड़ी कम रखी है, अब हम एक पैन में एक बड़ा कर्ची तेल डाल तेल हमारा गरम हो गया है, तो इसमें हम मसाले भूनेंगे, मैंने लसन बारी बारी काट कर दो चमच लसन का यूस किया है, अच्छी तरह से लसन को भूल लीजिए, आप चाहें तो बिना लसन प्याजके भी इसमें बना सकते हैं, एक बड़ा चमच जीरा और थोड़ा सा ज उसका जो भूने होए जीरे का फ्लेवर है, बहुत ही अच्छा आता है, उसकी खुश्पू बहुत अच्छी आती है, और साथ ही एक पिंच अदरक को कद्दू कस करके इसमें डाला है, एक हरी मिर्च बारी काट कर डालिए, और सब को अच्छी तरह से भून लीजिए, और एक छोटा पियाज, एक स्मॉल जो है पियाज मैंने काट कर इसमें डाला है, बहुत जादा पियाज की गटों में जरुरत नहीं होती, सिरफ हमें उसका फ्लेवर देना होता है, तो पियाज को सुनहरा होने तक अच्छे से भूनिए, अब इसमें हम, जो हमने दही का इसको आप हिलाते रहे, हिलाते हुए उसको पकाईए, जब तक कि थोड़ा सा तेल ना छोड़ दे, दही और ग्रेवी थोड़ा सा तेल ना छोड़ने लगे, जब तक आप इसको उबालिए, और अच्छी तरह से उबलने दीजिए, दो से तीन मिनट तक, तो देखिए इस आप इसे उबालिए, लगबख ग्रेवी बनकर तयार है, आप चाहें तो बिना प्याज लसन के भी इसको बना सकते हैं, खाने में बहुत ही स्वाधिस्ट गटे बनते हैं, तो फ्रेंट ज़रूर ट्राइ कीजिएगा, और यह हमने जो गटे उबाले थे, वो हम इसमें डाल अब इनको मिलाकर अच्छी तरह से दो मिनट के लिए हम इसे दुबारा उबालेंगे, गैस की फ्रेम हाई रखिएगा, साथ ही मैं इसमें थोड़ा धनिया पत्ति काटकर डाल रही हूं, और उसके बाद हम दो मिनट के लिए इसको उबालेंगे, तो हमारी गटे की सबजी करके तयार हो जाएगी, तो देखिए कितना असान है बनाना, यह देखिए, गटे की सबजी बनकर तयार है, खाने में बहुत ही टेस्टी है, फ्रेंड्स इसे जरूर बनाएगा, और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए, तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करिएगा, तो जल्दी से आप भी आज इसे बना कर ट्राइ कीजिए, तेंक यू फ्रेंड्स.